उत्तर प्रिदेश के हात्रस में मची जानलेवा भगदर के वाद सुर्कियों में आए गोले बावा उर्प नारायन साकर हरी का राजिस्तान के दोसा के बाद अलवर में भी एक आलिसान आस्रम मिला है। इस आस्रम से भी भूले बावा के कई छोपे हुए राज बाहर आये है। यह आस्रम अलवर के खेगली कस्वे के सहिचपुर गाम में इस्तित है। पूर्वी राजिस्तान में मिलने वाला बावा का यह दूसरा आलिसान आस्रम करीब बेड़ वीगा जमीन में फैला हुआ है। भूले बावा का यह आस्रम अंदर से लेकर भार तक पूरी तरह से एकडम टैख है। अनुमतिक विना तो इस आस्रम में परिंधा भी पंक नेंवार सकता है। इस आस्रम के चारों ओर की गई बावड़ी भी एतनी उची है कि अंदर कन नचारा खोई भार का आदमी तो देख भी नहीं पाता है। भारी वेट्टी की बात तो दूर स्थानिय ग्रामीन के प्रवेश पर भी बावा के इस आस्रम में भोक लगी हुई है। ग्रामीनों का कहना है कि पूरोना काल के समय बाबा इसी आसरम में ठेहरा था और उसके बाद भी बाबा अक्सर यहां आया करता है। बाबा के इस आसरम में भी अब तक कई बड़े कायरकरम हो चेते हैं और बाबा के अनिवाईयों कुछ तो इस आसरम में हमेशा भी लगी रहती है। अन्दविश्वा से जाद असर तो बोले बाबा आयते दो चार वीश में तो जब से इन से मतलब बोले बाबा के भक्त जुड़े हैं और काफी लोग में जन सक्या में तो यह आसरम तो साइद मेरे साथ से दस ग्यारे में बनाए उसके अन्नों में बना है लेकिन उसके उन्दवार के लगल यह आस से ulिए जबाइए अन्नों बनाए ग्यारे में जन जो निन सक्या है झाल झाल